नमस्कार दोस्तो आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो सनातन हिंदु धर्म में माता महालक्षमी को यश और वैभव भोग विलास के देवी की रूप में माना जाता है यदि आप मालक्षमी की पूजा विदिवत रूप से करते हैं तो माता लक्षमी आपकी हर मनो कामना को जल्द पूर्ण कर देती हैं और आपको हर संकट से मुक्ति मिल जाती है सास्त्रों में लक्षमी मा को धन की देवी के रूप में माना गया है मानता है कि माता लक्षमी की पूजा रातना करने से माता लक्षमी का आशिरवाद आप पर सदे बना रहता है साथ ही सारे कष्ट भी दूर हो जाते हैं पैसों की तंगी से छुटकारा मिलता है और घर में सुक समर्दी आती है पैसों की किलत को दूर करने के लिए आज हम आपको माता लक्षमी की पूजा दोस्तों जो व्यक्ति प्रति दिन माता लक्षमी को वे भगवान विश्नु को याद करता है उसके जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता है माता लक्षमी स्वेम अपना आशिर्वा सदाय उसके उपर बना कर रखती है माता लक्षमी को परति दिन याद करने से ना सिर्फ आपका स्वास्त अच्छा रहता है बलकि नरक्षे भी आपको मुक्ति मिलती है साथी धन धानने की कभी भी कोई कमी नहीं होती है अर्चना करने का एक ऐसा उपाय बताएंगी जिसे करने से माता माता लक्षमी धन और संपत्ति की अधिश्टात्री देवी है का जाता है कि समुद्र से इनका जन्म हुआ था और इने श्री भगवान विश्नु ने अपनाया था इनकी पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है साथ ही वैभव की भी प्राप्ति होती है यदि माता लक्ष लक्षमी आपसे रुष्ट हो जाएं तो गोर दर्दृता का सामना भिया आपको करना पड़ता है। जोति सास्त्र के मुताबिक शुक्र ग्रह से इनका सीधा संबन्ध होता है। जिने करने से आप बहुत सारा धन कमा सकते हैं। कहते हैं कि घर में किसी भी समय लक्षमी जी आ सकती है। लेकिन साम का एक ऐसा समय होता है जिस समय लक्षमी जी का आना संबब होता है। इसलिए साम के समय सारे घर की लाइट आपको जला देनी चाहिए और पूरे घर में आप को रोशनी रखनी चाहिए, कहा जाता है कि माता लक्षमी के समक्ष मोगरे का इत्र आवस्य चड़ाना चाहिए, इससे आपके घर में धन की आवक भढ़ने लगती है, और इसी के साथ ही देवी माता लक्षमी के सामने केवडे का इत्र अर्पित करने से हर प्रकार की मानसिक सा जाता है कि शुकरवार के दिन, या फिर वीरवार के दिन, या फिर खास तोर पर से, जो दिन माता लक्षमी के देज शमरपित हैं जैसे दिवाली, आधी का समय, इस दिन आपको सुबह के समय गोमाता को ताजी रोटी खिलानी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से मा लख्षमी परसंद होगी और आप पर सदैव उनकी किर्पा बनी रहेगी, माता लख्ष्मी को अगर आप अपने घर बुलाना चाहते हैं, तो अपने घर को सदैव स्वच्च बना कर रखें, अपने घर में स्वच्चता का ध्यान रखें, क्योंकि मातललक्ष्मी केवल उसी घर में प्रवेस करती है, जो घर स्वच होता है और हमेशा ही उस घर से परसन रहती है, लेकिन इसमें आपको खास तरप ध्यान रखने की बात ये है, कि कभी भी आपको साम के समय घर में जाडु नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि साम के समय ज़ड़ो लगाने से माताललक्षमी रुष्ट हो जाती है और घर से बाहर चली जाती है कहा जाता है कि परते एक दिन या पर किसी भी दिन साम के समय आपको उज़गे जरूर जाना चाहिए जहां पर मोर निर्टे करते हो और उसके बाद वहां की मिट्टी ला करके एक लाल रंक के कपड़े में बान करके आपको पवितर जगे में रख दे और इसकी रोज पूजा करें जैसे कि आप अपने घर के मंदिर में रख दे, माता लक्षमी की तस्वीर या उनकी प्रतिमा के सामने रख दे और उसकी प्रतियक दिन पूजा करें और माता लक्षमी की आरती गाए, इससे आपको धनलाब अवश्य होगा इसके अलाबा दोस्तों अपने घर में तुलसी का पौदा जरूर लगाए और इसकी सुबह और शाम एक दीपक जला करके अवश्य पूजा करें अगर संबब हो तो अपने मस्तक पर सफेद चंदन का चलक लगाए और जब सुबह नहाने के पानी में अगर आप चंदन मिला लेंगे तो इससे माता लक्षमी अचंद प्रसन होती है नाते समय आपको लक्षमी नारायन का ध्यान अवश्य करना चाहिए हो सके तो इनके किसी भी मंत्र का जाप आपको अवश्य करना चाहिए यदि आप माता लक्षमी को जल्दी प्रसन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं ओम श्रीम जगत प्रस्तूते नमाहा लक्षमी नारायन पर चड़े हुए चन्नन से अगर आप आप मस्तक पर तिलक करते हैं तो इससे मातालक्षमी शीगर परसन होती हैं लक्षमी नारायन पर चड़ी हुई खीर अगर आप किसी कन्या को खिला दें तो इससे बहतर तो और नहीं सकता है। कह जाता है कि छोटी क माता लख्शमी नारायन मंदिर में अगर आप अपने घर के पूजा घर में लख्षमी नारायन की पूजा करने के बाद उन पर गुलाब चड़ा दें तो आप के घर में हमेसाई माता लक्ष्मी अपना इस्थाई वास करके रहती हैं, तो दोस्तों यह तिक को कमेंट box में लिखते रहें, जै बजरंग बली.